हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ऐसा मैजिकल फेस मास्क जो कि ना सिर्फ आपके चेहरे का रंग निखारेगा, साथ ही अगर डार्क स्पॉट पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है वो भी दूर हो जाएगी। Black heads, white heads, open pores, कोई भी दिक्कत है वो सारी आपकी गायब हो जाएगी इस एक फेस पैक से। बहुत ही लाजवाब कमाल का पैक है। इसे हम बनाएंगे घर में मौजूद कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा कमाल का काम करते हैं, कोई नुकसान नहीं होगा इससे। मार्केट से आप बहुत सारे पैक खरीद के लाते हैं, लगाते हैं और फिर भी वो ग्लो नहीं आता जो हम चाहते हैं, पर इससे डेफिनेटली ग्लो आएगा और हमेशा के लिए आएगा, सिर्फ एक बार के लिए नहीं। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है जिसके अंदर मैं डालने वाली हूँ मुलेठी पाउडर। मुलेठी आपने सुना होगा गले के लिए बहुत अच्छी होती है, तो ये सिर्फ गले के लिए अच्छी नहीं होती है, ये हमारी स्किन के लिए भी उतनी ही अच्छी होती है, क्योंकि ये हमारे कालेपन को दूर करती है। चेहरा अगर काला हो गया किसी वजह से और अनइवन स्किन टोन हो गया, कहीं से गोरा कहीं से काला, या फिर पिगमेंटेशन हो गया, झाइयाँ हो गई हैं, डार्क स्पॉट हो गए हैं, ये सभी को दूर करता है। साथ ही रंग निखारने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो यहाँ पे हमें ले लेना है मुलेठी पाउडर। किसी भी पंसारी की दुकान पे आपको मिल जाएगा, नहीं मिलता है तो ऑनलाइन लिंक मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वो चेक कर सकते हैं, वहाँ से ले सकते हैं। दूसरी चीज़ जो मैं इसमें डालने वाली हूँ, एक टेबलस्पून मैं इसमें डाल रही हूँ चंदन पाउडर। चंदन आप जानते हैं कितना बढ़िया होता है स्किन के लिए, ठंडक भी देता है, ड्राई स्किन की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी, चेहरे में निखार आ जाएगा, धीरे धीरे पिगमेंटेशन डार्क स्पॉट की प्रॉब्लम कम हो जाएगी। ऐसा ग्लो आएगा कि लोग पूछेंगे आपसे कि क्या लगा रहे हैं। यहाँ पे मैं ले रही हूँ तीसरी चीज़ जो है वाइल्ड टर्मरिक। इसे कस्तूरी हल्दी बोला जाता है। स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है, ग्लो लेकर आती है, एक्ने पिंपल की प्रॉब्लम है वो कम हो जाएगी धीरे धीरे, बहुत ही अच्छा निखार आता है। तो ये सिर्फ हाफ चम्मच मैंने डालना है, क्योंकि अगर ज़्यादा डालेंगे तो चेहरा पीला हो जाएगा। घर की हल्दी मत इस्तेमाल करिएगा, मैं रिकमेंड नहीं करती हूँ। अगर फिर भी करना चाहते हो तो चुटकी भर से ज़्यादा नहीं करना है। दो चम्मच मैं यहाँ पे दही ऐड कर रही हूँ। दही में होता है लैक्टिक एसिड और ये भी रंग को निखारने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, स्किन लाइटनिंग ब्राइटनिंग में मदद करता है। साथ ही अगर पिगमेंटेशन झाइयों की प्रॉब्लम है वो भी धीरे धीरे कम। यहाँ पे एक टेबलस्पून मैंने शहद डाला है। शहद क्या करता है, एंटीबैक्टीरियल होता है, एक्ने पिंपल की प्रॉब्लम है वो भी धीरे धीरे कम होगी। साथ ही स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करता है, तो Finelines wrinkles की प्रॉब्लम भी कम हो जाती है, ड्राई स्किन की प्रॉब्लम है वो भी धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी।
तो अब इसके अंदर मैं जो नेक्स्ट चीज़ ऐड करने वाली हूँ वो है ग्लिसरीन। सर्दियाँ शुरू हो गई हैं, सर्दी का मौसम आते ही स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई होने लगती है, फटने लगती है, जिससे पूरी स्किन का ग्लो चला जाता है। तो इसके लिए हम डालेंगे half tea spoon glycerine. Skin को डीपली मॉइस्चराइज करती है। जब स्किन हाइड्रेटेड रहती है तो आपकी Finelines wrinkles की प्रॉब्लम भी ख़त्म होती है, साथ ही आपकी स्किन में बहुत अच्छा ग्लो आता है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ गुलाब जल। गुलाब जल भी हमारे चेहरे को निखारने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये अभी काफ़ी ड्राई लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा गुलाब जल और ऐड करूँगी। तो अपने हिसाब से आप गुलाब जल कम ज़्यादा कर सकते हैं। इस पेस्ट को हमें रखना है मीडियम, जैसे हम कोई भी फेस पैक बनाते हैं सेम उसी तरीके से इसे रखना है ताकि हम इसे अच्छे से फेस पे अप्लाई कर पाएँ। बहुत ज़्यादा पतला भी ना हो, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी ना हो। तो थोड़ा सा गुलाब जल मैंने इसमें और ऐड कर लिया है और ये हमारा बहुत ही बढ़िया फेस पैक तैयार हो गया है। तो अभी ये देखिए काफ़ी गाढ़ा लग रहा है, तो इसे मैं थोड़ा सा इस तरह से मिक्स कर लेती हूँ। और ये इतना कमाल का काम करता है ना, मैजिकल फेस पैक बोल सकते हैं। इसमें इतने सारे गुण हैं कि आपके सारी स्किन प्रॉब्लम्स को अकेला दूर कर सकता है। बहुत ही ज़्यादा कमाल का पैक है ये। अब एक चीज़ मैं इसमें और डाल देती हूँ जो कि सर्व गुण संपन्न जिसे बोलते हैं वो है, और ये है एलोवेरा जेल। तो यहाँ पे मैंने मार्केट कर लिया है, आप चाहे तो फ्रेश वाला ले सकते हो, उसे मिक्सी में ग्राइंड करके इसमें डाल लीजिएगा। एलोवेरा जेल के गुण में क्या गिनवाऊँ, बहुत सारे हैं, वीडियो ख़त्म हो जाएगी पर इसके जो इसका गुणगान है वो ख़त्म नहीं होगा, क्योंकि स्किन के लिए तो वरदान है, स्किन के लिए, बालों के लिए और हेल्थ के लिए, सभी के लिए बहुत अच्छा है। तो अगर कोई भी स्किन प्रॉब्लम है तो एलोवेरा ऐसी चीज़ है, इससे तो सारी प्रॉब्लम आपकी जड़ से ख़त्म हो जाती है। तो ये हमारा ऑल इन वन पैक तैयार है। इसे कैसे अप्लाई करना है वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे आपके फेस पे कुछ भी नहीं लगा होना चाहिए। इस पैक को लगाने से पहले अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा। फेस वॉश भी कर सकते हैं, नहीं तो गुलाब जल से फेस को क्लीन कर सकते हैं। मैंने फेस पे कुछ भी नहीं लगाया है। अब मैं इसे ब्रश से अपने फेस पे अप्लाई कर रही हूँ। आप हाथ से भी कर सकते हैं, हाथ को अच्छे से वॉश कर लीजिएगा फिर करिएगा। कभी-कभी हाथ पे गंदगी लगी होती है और वही आप फेस पे लगा लेते हैं, फिर आपके एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम हो जाती है। साथ ही इस पे जो पैक है इसे मैं गर्दन पे भी अप्लाई करना पसंद करती हूँ। जो भी पैक मैं लगाती हूँ उसे गर्दन पे ज़रूर लगाती हूँ। ऐसा करने से जितना आपका फेस चमकेगा सेम उतनी ही गर्दन भी चमकेगी। बहुत लोगों को देखा होगा फेस तो बहुत ज़्यादा चमक रहा होता है, गर्दन एकदम काली होती है, तो वो लोग ध्यान नहीं देते अपने गर्दन पे। तो कोई भी पैक लगाइए फेस पे और नेक पे ज़रूर लगाइए। यहाँ पे इस तरह से मैंने एक अच्छी सी लेयर लगा ली है पूरे फेस पे और नेक पे।
यहाँ पे अच्छे से पूरे पैक को आपको अप्लाई कर लेना है। उसके बाद जो बचा हुआ है इसे आप फिर से रीयूज़ कर सकते हैं, इसे अगले दिन लगा सकते हैं या फिर इसे नेक्स्ट डे लगा सकते हैं। तो इसे बार बार बनाने की ज़रूरत नहीं है, दो चार बार आराम से चल जाता है। इसे सूखने देंगे। यहाँ पे जो पैक है वो काफ़ी अच्छे से सूख चुका है। सूखने के बाद आपको क्या करना है, खाली पानी से, नॉर्मल वाटर से इसे इस तरह से स्क्रब करते हुए आपको धोना है और कोई फेस वॉश, कोई साबुन का इस्तेमाल नहीं करना है। अब मैं आपको धो के दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपने फेस को क्लीन कर लिया है, खाली पानी से वॉश किया है और उसके बाद मैं टॉवल से इस तरह से अपने फेस को सुखा रही हूँ। कभी भी टॉवल से ना रगड़ना नहीं चाहिए फेस को, नहीं तो फेस लूज़ हो जाएगा आपका, झुर्रियाँ पड़ने लगेंगी। तो यहाँ पे हल्का हल्का टैप टैप करते हुए मैंने अपने फेस को अच्छे से सुखा लिया है। आप देख सकते हैं कुछ भी नहीं लगाया है और स्किन में ग्लो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा आया है, ये देखिए, देख रहे हैं। तो अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर अभी तक नहीं किया है, किया है तो बहुत बहुत शुक्रिया और दूसरों के साथ शेयर करिएगा। आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पे मुझे लाइक और फॉलो कर सकते हैं। और ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि लाइक नहीं करेंगे ना तो थोड़ा सा मैं डीमोटिवेट हो जाती हूँ। लाइक करें, कमेंट करें, दूसरों के साथ शेयर करें। ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।